और दिलचस्प कहानी के साथ एकदम नया तगड़ा है। अगर हम Thalapathy Vijay की बात करें तो उनका अभिनय इस फिल्म को एक नई ऊंचाई तक ले जाता है। विजय के बारे में कोई कहे वो हर फिल्म में अपनी छाप छोड़ देते हैं, लेकिन Varisu में उनका अभिनय और भी प्रभावशाली है। फिल्म में उनका किरदार एक ऐसे व्यक्ति का है जो एक बड़े परिवार का हिस्सा है, जहां परिवार के बीच की आपसी समस्याएं और व्यवहार से जुड़े दबाव उसे लगातार परेशान करते हैं। विजय के किरदार में जो दृढ़ता, साहस और संघर्ष है, वो दर्शकों को अपने साथ जोड़ता है। विजय का अभिनय न सिर्फ एक्शन में दमदार है, बल्कि इमोशन सीन में भी उतना ही प्रभावी है। उनके चेहरे के हाव भाव और संवादों से उनकी अभिनय क्षमता साफ दिखाई देती है, जो कि फिल्म के हर पल को दिलचस्प बना देती है। विजय की फिल्म के एक्शन सीन्स भी किसी से कम नहीं हैं। विजय के एक्शन शॉट्स फिल्म में बहुत ही भव्य और शानदार तरीके से कोरियोग्राफ किया गया है। जैसे ही वो स्क्रीन पर कदम रखते हैं, उनकी ताकत और स्वभाव दर्शकों को सम्मोहित कर लेता है। खासकर वो सीन जब विजय एक्शन में अपने दुश्मनों से भिड़ते हैं, वो वाकई में अविस्मरणीय होते हैं। फिल्म के एक्शन सीन सटीक और प्रभावशाली हैं, जो दर्शकों को न केवल रोमांचित करते हैं बल्कि पूरी फिल्म के साथ उन्हें जोड़ कर रखते हैं। विजय के किरदार की ऊर्जा और ताकत इस फिल्म को और भी दिलचस्प बना देती है। अब बात करें फिल्म में रश्मिका मंदाना की, जो लीड एक्ट्रेस के तौर पर नजर आ रही हैं। रश्मिका ने इस फिल्म में न केवल एक प्यारी और समझदार पत्नी का किरदार निभाया है, बल्कि उन्होंने फिल्म के इमोशन सीन को भी बहुत ही अच्छे से पकड़ा है। उनका अभिनय बहुत ही सटीक है और उनके किरदार की सादगी फिल्म में एक खूबसूरत ताजगी का एहसास कराती है। विजय और रश्मिका की स्क्रीन पर केमिस्ट्री काफ़ी प्यारी है और ये दोनों के किरदारों के बीच के रिश्तों को बहुत अच्छे तरीके से दिखाती है। फिल्म में रश्मिका का लुक और उनके संवादों का असर दर्शकों पर गहरा होता है और उनके बिना फिल्म अधूरी सी लगती है। Varisu की कहानी पर गौर किया जाए तो ये एक ऐसा पारिवारिक ड्रामा है जिसमें सिर्फ व्यक्तिगत संघर्ष ही नहीं बल्कि परिवार के भीतर आपसी रिश्तों की उलझनें भी हैं। फिल्म में विजय का किरदार न केवल अपने परिवार की मुश्किलों का हल निकालने के लिए संघर्ष करता है, बल्कि अपने व्यवसाय और जिम्मेदारियों के बीच संतुलन बनाने की कोशिश करता है। यही संघर्ष की कहानी का मुख्य केंद्र है। फिल्म में विजय का संघर्ष मुख्य रूप से अपने परिवार की प्रतिष्ठा, उनके रिश्तों और व्यावसायिक निर्णय के बीच होता है। ये संघर्ष दर्शकों को उस व्यक्ति के संघर्ष में खींचता है जो अपने परिवार को बचाने के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार है।
फिल्म में इस पारिवारिक ड्रामे को इस तरह से दिखाया गया है कि आप खुद को उस संघर्ष में महसूस करते हैं। फिल्म में कई महत्वपूर्ण मोड़ आते हैं जो कहानी को और भी दिलचस्प बनाते हैं। ये मोड़ न सिर्फ विजय के निजी जीवन से जुड़ी समस्याओं को लेकर होते हैं, बल्कि फिल्म में दिखाए गए व्यापारिक संघर्ष और रिश्तों की उलझनें भी दर्शकों को सोचने पर मजबूर करती है। जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है, विजय के किरदार की मुश्किलें भी बढ़ती जाती हैं और फिल्म के अंतिम हिस्से तक वो दर्शकों को बांध कर रखते हैं। फिल्म में ये ट्विस्ट बहुत ही अच्छे तरीके से दिखाए गए हैं जो कहानी को और भी रोमांचक और अनप्रेडिक्टेबल बनाते हैं। ये फिल्म न सिर्फ एक एक्शन फिल्म है, बल्कि ये एक।